हलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आसा करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तों तो आपके घर में भी खराब LED बल्प पड़े हुए हैं तो उस खराब LED बल्प को आप कैसे पहचान करेंगे और कैसे चेक कर पाते हैं तो इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा लाश्ट तक जरूद देख लिजेगा तो मैंने देखिए अपने चैनल पे कम्मूनिटी पोस्ट डाला हुआ था और आपसे पूछा था मैंने कि आप LED बल्प रिपेरिंग से संबनित वीडियो देखना जादा पसंद करते हैं या फिर आप LED टेस्टर बनाना सीखना चाहते हैं तो आपने हमें कमेंट किया पोस्ट की हमें LED टेस्टर बनाना सीख तो हमने इस कमेंट के आधार से हमने वीडियो बना रहा हूँ LED बल्ब को आसानी से चेक कर पाते हैं तो बहुत ही अच्छा होगा मेरे लिए तो देखें आज का इस वीडियो को skip करके बिल्कुल भी मत देखना क्योंकि skip करके वीडियो हमारा देखते हैं तो किसी भी पार्ट को देखने में मिस कर जाते हैं तो इस तरह का LED बल्ब को आप टेस्ट नहीं कर पाएंगे तो चले यहाँ पर हमारा वीडियो को भी तक आपने हमारा लाइक नीक है तो एक लाइक जरू कर दिजेगा और हमारे चैनल पर अगर आप नए है तो उसको मैं आपको समझा देता हूँ किस डिरेक्शन में आपको करना है तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको सबसे पहले ब्रीज रेक्टिफायर बना लेना है या फिर आप किसी भी तरह से आप सरकीट से यहाँ पर देख सकते हैं तरह से यह bridge rectifier diode जो है तो इसको भी आप निकाल सकते हैं अप खराब LED bulb का देख सकते हैं bridge rectifier diode इसको निकाल सकते हैं या फिर इस तरह से सेम आप बना सकते हैं अगर इसको अगर आप समझने में गलती कर जाते हैं तो आप इस LED bulb को checking करने के लिए LED टेस्टर आप बिल्कुल भी नहीं बना सकते हैं तो इसमें देखे मैंने जो register यहां पर लगाया हुआ है उस register का आप value आप इसमें बता रहा हूं आप देख सकते हैं color code वगरा सब कुछ यहां पर देख सकते हैं तो यहां पर देखे 10 ohms का fusible resistance में रहें यहां पर दोनो AC का जो connection है उस दोनो साइड में यहां पर मैं लगाया हुआ हूँ और यहां पर देख सकते हैं 15 kilo ohms का यहां पर quarter watt में यह देख सकते हैं यहां पर register यहां पर लगाया हुआ हूँ जो हमारा देख सकते हैं DC output है यहां पर plus और minus के लिए और यह देख सकते हैं एक watt में तो यह इसको आप screenshot लेके भी आप रख सकते हैं देख सकते हैं और इसके बाद में आप अपने खराब हुए LED को आसानी से check कर पाएंगे बहुत ही easy तरीके से तो चलिए इसको मैं यहां पर दिखात हैं और इसको बना के चेक कर पाएंगे तो यहां पर देखे मैं इसको कैसे और connection करता हूं इसके लिए इस तरह से देखे चार डायोड लगेंगे और देख सकते हैं चार यहां पर रेजिटर लगे हैं तो इतना लगने के बाद में और दूसरा आपको क्या लगेगा यह मैं को दिखा देता हूं तो यहां पर देखे मल्टी मिटर का खराब չुमने प्राड लिया हुआ है ताकь हिसको LED की तरह हम जो टेस्टर होता है उसमें जो प्राड लगे होते हैं तो इसमें भी इसी तरह से होते हैं तो इसमें चेक करने में में आपको सॉड और सर्कीट कभी भी नहीं लगता है इस तरह से बच जाते हैं तो इसके लिए आपको देखें मुल्टी मिटर की खराब जो पराड होते हैं उसमें से देखें इस तरह से आपको कनेक्शन कर लेना है तो यहां सिल्वर पट्टी के तरफ कौन सा लगेगा और देखें ब्लैक प को इसमें देखें कहां कहां कनेक्शन करना है यह मैं आपको जरूर दिखा रहा हूं तो इसमें देख सकते हैं कि यह हमारा प्लस है और मैनस कौन सा है तो देख सकते हैं यहां पर हमारा ब्लेक ब्लेक जो है इस साइड में है और यहां पर सिल्वर पट्टी जो है इस साइड मिलेगा तो प्लस पॉइंट मिलेगा तो हम इसको यहाँ पर कनेक्शन करेंगे और देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसको कनेक्शन कर रहा हूं यह हमारा माइनस पॉइंट है तो इस तरह से से इसमें connection किया हुआ हूँ और देख सकते हैं इस साइड भी है हमारा माइनस है आप इसका screenshot अच्छी तरीका से ले सकते हैं और इसको डाइग्राम को समझ लिजेगा देख सकते हैं यहाँ पर हमारा LED का यह plus point है इस साइड में देख सकते हैं यह मैंने आपको बार बार बता रहा हूँ जो इसको आप connection करने में गलती मत किजेगा तो देखे अब इसमें AC connection यहाँ पर लगाता हूँ और दूसरा यहाँ पर और इसको मैं check करके आपको दिखाता हूँ बहुत ही जल्द आपको देखन करूँगा इस claim की सहता से और इसको मैं check करके दिखाता हूँ एक AC connection का यहाँ पर देख सकते हैं और दूसरा यहाँ पर लगा देते हैं अब इसको लगाने के बाद में इस तरह से देखे अब इसकी wire को आपको touch नहीं करना है क्योंकि इसमें हमारा देखे voltage इसमें AC या DC इठाने बाला हूं तो चले यहाँ पर मैं लगा लेता हूं इसका connection को देख सकते हैं कि इसमें हम जब touch कर रहे हैं तो हमारा LED जो है वो हमारा glow कर रहे है देख सकते हैं इसमें आपका सोठ होने का खतरा बिल्कुल भी नहीं है थोड़ा इसमें आप साउधानी रखते हैं तो इसको भी कर सकते हैं तीन को भी कर सकते हैं जो खराब है वो खराब ही दिखाएगा उसको आप कर सकते हैं इस तरह से लगा करके तो देखे मैं आपको यहाँ पर भी दिखा देता हूं कि इसको भी आप इस तरह से लगा के चेक कर पाएंगे देख सकते हैं यह जो प्लेट है इसमें भी आप लगा के चेक कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है आप यहाँ पर अच्छी तरीका से इसको भी कर सकते हैं देखे तो इस तरह जब होगा तो आप इस मल्टीमिटर की प्राड को आप चेंज कर लिजेगा तो देखे एक SMD LED यहाँ पर हमारा चेक हो रहा है और देख सकते हैं यह तीन भी हो रहा है और एक साथ में भी इस तरह से कर रहे हैं आप देख सकते हैं इतने आसान तरीके से आप अपने किसी भी LED को आप आसानी से चेक कर पाते हैं तो देखे यहां पर भी मैं लगा रहा हूं और देख सकते हैं जल रहा है इस तरह से आप अपने घर के खराब LED को बहुत ही आसान तरीके से इसको चेक कर पाते हैं तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों तो हमारे वीडियो को ए आपको कोई दिकत नहीं आएगा अगर आप बनाने नहीं जानते हैं तो इसको आप जरूर ट्राइ करके देख लिजेगा आप इसको चेंज करके देख सकते हैं तो चलिए मैंने तो इसको किया और इस तरह से हमारा जल रहा है आप की इस तरह से बना रहे हैं अगर आपका का नहीं कर रहा है तो कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों ताकि मैं सभी को गाइड कर पाऊं दोस्तों तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको कौन सी सहर से देखते हैं अपने प्यारे से सहर का नाम कमेंट करके जरूर बता ही दिये होंगे दोस्तों और हमारे व